हरियाणा में काउंटिंग से पहले कांग्रेस में हलचल क्यों है? क्या एग्जिट पोल कांग्रेस के पक्ष में है तो जो ट्रेंड है वो BJP के पक्ष में नजर आ रहा है? vinesh phogat क्या एक नया दौर लेकर आ रही हरियाणा की राजनीति में? नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका News18 के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म में। मैं हूं रीनू यादव। दरअसल लगातार हरियाणा की राजनीति में अलग-अलग रंग देखने को मिले और ये माना जा रहा है कि इस बार कांग्रेस की सरकार आने वाली है, क्योंकि एग्जिट पोल के जितने भी रुझान सामने आए हैं उसमें कांग्रेस बहुमत का आंकड़ा पार करती हुई नजर आ रही है। हालांकि जिस तरीके से लगातार हमने देखा है कि ब-, जो जाट वोटर्स हैं उन्होंने बहुत खुलकर विरोध किया है BJP का। हो सकता है 10 साल की एंटी इनकम्बेंसी भी होगी और यही कारण है कि BJP को एक बड़ा नुकसान होगा। एग्जिट पोल के मुताबिक जिस तरीके से रुझान सामने आ रहे हैं उसमें साफ तौर पर समझा जा रहा है कि कांग्रेस जीत दर्ज करके सत्ता में आने वाली है। अब देखिए, जब से एग्जिट पोल के रुझान सामने आए हैं उसके बाद से लगातार कांग्रेस में हलचल की स्थिति देखी जा रही है, आ, क्योंकि जाहिर सी बात है कांग्रेस उत्साहित भी है। कांग्रेस के जो सीनियर लीडर्स हैं वो कोशिश करेंगे अपने अपने दांव, अ, खेलने की, सीनियर लीडर से मुलाकात करने की, स्पेशली rahul gandhi से कि, आ, सत्ता की जो कुर्सी होगी वो किसके खाते में जाएगी, इसको लेकर भी 3-4 नाम हैं जो कि सामने आ रहे हैं। और कोशिश अब यही है कि आला कमान से मुलाकात की जाए, बातचीत बनाई जाए और सत्ता की कुर्सी पर बैठा जाए। आप ये देखिए कि करीबी उम्मीदवारों से मीटिंग कर हुड्डा दिल्ली पहुंचे हैं और शाम को rahul gandhi से मुलाकात करने का भी सिलसिला उनका रहने वाला है। 90 विधानसभा सीटों पर वोटिंग की काउंटिंग से पहले जो एग्जिट पोल के रुझान सामने आए हैं उसके बाद से कांग्रेस में हलचल की स्थिति इसलिए भी है क्योंकि 3-4 नाम ऐसे हैं जो कि मुख्यमंत्री पद का दावेदार खुद को मानते हैं और सीएम की कुर्सी को लेकर अब रस्साकसी तेज हो गई है। दो बार मुख्यमंत्री रह चुके भूपेंद्र हुड्डा कल रात ही रोहतक से दिल्ली के लिए रवाना हो गए थे आला कमान से मुलाकात करने और आज शाम rahul gandhi से भी मुलाकात कर सकते हैं। भरोसेमंद उम्मीदवारों के साथ रोहतक में घर पर उन्होंने मीटिंग भी कर ली है क्योंकि माना जा रहा है, वो, अ, मान रहे हैं कि शायद उनको कुर्सी मिले। और भूपेंद्र हुड्डा से पूछा गया कि मुख्यमंत्री या हरियाणा के एग्जिट पोल पार्टी की जीत की संभावनाओं के बारे में उनकी हाईकमान से कोई बातचीत हुई है, तो उन्होंने कहा कि इस बारे में वह किसी बाहरी प्लेटफॉर्म पर कोई बातचीत नहीं करना चाहेंगे, कोई बातचीत साझा नहीं करना चाहेंगे। दूसरी बड़ी जो दावेदार हैं सीएम पद की वो हैं कुमारी शैलजा। वोटिंग के दिन ही, जिस दिन वोटिंग हुई है उसी दिन वो राजस्थान पहुंची थी सालासर धाम और वहां पर उन्होंने पूजा की। पूजा के बाद गाय की पूंछ से भी सीएम बनने का उन्होंने आशीर्वाद लिया। तो ये दो नाम सामने आए। तीसरे दावेदार हैं जाना माना नाम रणदीप सुरजेवाला। आपने देखा होगा टीवी डिबेट्स में बहुत ज्यादा नजर आते हैं और कांग्रेस के पक्ष को बहुत दमदारी के साथ पेश करते हैं। एग्जिट पोल आने के बाद उत्तराखंड में केदारनाथ धाम पहुंचे, उन्होंने मत्था टेका और इन तीन चेहरों के अलावा भूपेंद्र हुड्डा के सांसद बेटे दीपेंद्र हुड्डा का नाम भी सीएम को लेकर चर्चाओं में जोरों शोरों से। ये चार नाम हमने आपको बता दिए जहां पर सीएम पद की दावेदारी की जा रही है। अब आपको हम बताने जा रहे हैं कि क्या vinesh phogat एक नया दौर लेकर आ रही हरियाणा की राजनीति में। देखिए, हरियाणा की पुरुष प्रधान राजनीति में ये दृश्य थोड़ा सा नया रहेगा, अलग रहेगा और बहुत रोमांचक रहेगा, क्योंकि इस बार हट्टे कट्टे जाट मर्दों से भरा जो हॉल है वहां पर एक लड़की भी आपको नजर आएगी, नाम है vinesh phogat, जिसने ओलंपिक के रण में खूब नाम कमाया और अब वो राजनीति के दंगल में भी उतर गई हैं। ओलंपिक पहलवान से राजनेता बनी vinesh phogat भी अपनी स्टार वैल्यू जानती हैं। उन्होंने शरद ऋतु की धूप में बहुत मेहनत की, खूब पसीना बहाया, लोगों से बातचीत की, बहुत भरोसा दिलाया। और सबसे अच्छी बात यह है कि विनेश के पक्ष में बच्चे से लेकर बूढ़े तक हैं, जो कि उनको समर्थन भी करते हैं, उनको पसंद भी करते हैं। स्टार हैं तो जाहिर सी बात उनके साथ एक सेल्फी लेने की चाहत भी होती है। और बुजुर्गों से लेकर उत्साही किशोरों तक हर कोई हरियाणा के नवीनतम आइकन की एक झलक पाना चाहता है और हर कोई उनकी रैलियों में, उनकी सभाओं में गया है। बहुत बड़ी संख्या में लोग पहुंचते थे जब वो कोई भी रैली या कोई भी सभा करती थी। माना यह जा रहा है कि हरियाणा में जिस तरीके से मुख्य एक बड़ी राजनीतिक पार्टी की तरफ से किसी महिला का नाम इस तरीके से खुलकर सामने आना, दांव खेलना, दावेदारी करना, ये बहुत ज़्यादा चर्चाओं में नहीं रहा है, लेकिन इस बार vinesh phogat एक नया दौर लेकर आने वाली हैं। देखिए, पेरिस ओलंपिक में विनेश ने मौजूदा जो चैंपियन है यूई सुसाकी को हराकर सनसनी फैला दी थी, लेकिन ओवरवेट की वजह से कुछ दिक्कतें हुई और उन्हें अयोग्य घोषित कर दिया गया। अब हरियाणा की जींद जिले के जुलाना के गेहूं और सरसों के खेत पेरिस की चमकीली रोशनियों से बहुत दूर है, लेकिन लड़ाई यहां भी उनके लिए बहुत बड़ी चुनौती लेकर खड़ी हुई है। पंद्रह सालों से यह सीट कांग्रेस जीती नहीं है। जुलाना सीट से vinesh phogat कांग्रेस की उम्मीदवार हैं और ये माना जा रहा है कि जिस तरीके से इस बार विनेश की लहर रही है जुलाना विधानसभा में, जीत उनकी लगभग फाइनल है, निश्चित है। विनेश जीते तो जुलाना की पहली महिला विधायक होंगी, आपको ये बता दें। और ये इसीलिए कहा जा रहा है कि vinesh phogat अगर सत्ता में आती हैं तो एक नया दौर होगा उन महिलाओं के लिए जो राजनीति में आगे आना चाहती हैं। कांग्रेस के फैसले ने एक और टॉकिंग पॉइंट दे दिया। हाल ही में वर्षों में अधिकांश मशहूर हस्तियों ने भाजपा में शामिल होने का विकल्प चुना है, लेकिन जब vinesh phogat को चुनने की बारी आई तो उन्होंने कांग्रेस का दामन थामा, कांग्रेस के पक्ष में गई और पिछले एक दशक से हरियाणा और उससे उसके बाहर भाजपा राजनीतिक राजनीति की एक प्रमुख ताकत भी रही है।
आप ये देखिए कि vinesh phogat जिन्होंने खुलकर खुलकर सभी मंचों से BJP का भी विरोध किया, उन्होंने खेल के दौरान क्या-क्या परेशानियां झेली हैं इसका भी उन्होंने खुलकर अपनी बात रखी। और इस वक्त हरियाणा की जनता भावनात्मक रूप से भी vinesh phogat के साथ जुड़ी रही है और ये माना जा रहा है कि विनेश की जो जीत है, पिछले पंद्रह सालों से जिस सीट पर कांग्रेस जीत नहीं पाई थी, इस बार वो रिकॉर्ड टूटने वाला है। पंद्रह सालों का जो वनवास था कांग्रेस का जुलाना सीट पर, वो इस बार अब खत्म होने वाला है क्योंकि विनेश जीतकर आने वाली हैं। अब देखिए, हम जो बात कर रहे थे कि क्या जो ट्रेंड है वो BJP के पक्ष में है, एग्जिट पोल कांग्रेस के पक्ष में है, वो भी आपको थोड़ा सा समझा देते हैं। दरअसल एग्जिट पोल के रुझान तो सभी ने देखे हैं जो BJP के, जो कांग्रेस के पक्ष में जाते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन समझना होगा कि ट्रेंड क्यों बोला जा रहा है कि ये BJP के पक्ष में है, वो भी आपको समझाते हैं। हरियाणा एग्जिट पोल में कांग्रेस सरकार ट्रेंड पर है। अ, हरियाणा एग्जिट पोल में कांग्रेस सरकार बनाती हुई नजर आ रही है, यानी कि रुझानों में सबसे ज्यादा है, बहुमत के आंकड़े पार कर रही है। लेकिन ट्रेंड में BJP क्यों दिखाई दे रही है? जो ट्रेंड है पिछले 20 से 25 सालों का हरियाणा विधानसभा चुनाव का, वो BJP के पक्ष में क्यों नजर आ रहा है, वो आपको समझाना चाहेंगे। दरअसल 2009 से 2019 में 2% तक नहीं बढ़ी वोटिंग, दोनों दफा त्रिशंकु असेंबली बनी है और इस बार भी ऐसा ही कुछ देखने को मिल रहा है क्योंकि इस बार वोटिंग प्रतिशत कम है। आप ये देखिए कि हरियाणा में इतना विरोध हुआ मौजूदा सरकार का, यानी कि BJP का, और ये माना जा रहा था कि बढ़ चढ़कर लोग वोट करेंगे, वोटिंग प्रतिशत में भारी तेजी देखने को मिलेगी। लेकिन जब वोटिंग प्रतिशत सामने आया तो पिछली बार के मुकाबले, यानी कि 2019 के मुकाबले इस बार का वोटिंग प्रतिशत कम था और ये वाकई में चौंकाने वाला था। नब्बे सीटों के लिए हुए चुनाव में सड़सठ दशमलव नौ प्रतिशत मतदान हुआ और इस बार 2019 के मुकाबले शून्य दशमलव तीन फीसदी कम वोटिंग हुई। पांच साल पहले 2019 में उनहत्तर दशमलव दो शून्य प्रतिशत लोगों ने वोट डाला था। दस साल से सरकार चला रही BJP के प्रति सत्ता विरोधी लहर के बावजूद वोटिंग प्रतिशत न बढ़ने के कई सारे मायने भी निकाले जा रहे हैं। 2000 में, अ, 2000 से 2019 तक जो हरियाणा में विधानसभा चुनाव हुए, कुल पांच विधानसभा चुनाव में पोलिंग प्रतिशत से जुड़े आंकड़ों पर नजर डालें तो एक ट्रेंड नजर आता है, जिसमें देखा यह जाता है कि अगर वोटिंग प्रतिशत कम है या बहुत मुश्किल से एक या दो प्रतिशत बढ़ा है तो वहां पर जो सत्ता है वो मौजूदा सरकार की ही होती है, बहुत ज़्यादा बदलाव देखने को नहीं मिलता है। और इस बार तो वोटर खासकर कि जाट कम्युनिटी BJP के खिलाफ खुलकर बोलती नजर आई।
दलित आबादी का एक बड़ा हिस्सा भी भाजपा से नाराज था। इसके बावजूद जो वोटिंग प्रतिशत है वो बढ़ नहीं पाया और इसे लग रहा है कि विपक्ष में बैठी कांग्रेस के रणनीतिकार कहीं ना कहीं चूक गए हैं और इस गुस्से को वो बहुत अच्छी तरीके से भुना नहीं पाए हैं। दूसरी तरफ भाजपा के जितने भी सीनियर लीडर्स हैं वो लगातार हरियाणा में बातचीत करते रहे, मैदान में उतरे रहे, मतदान के दिन आने तक कहीं ना कहीं हर चीज़ मैनेज करने की कोशिश करते रहे। काफ़ी हद तक वो कामयाब हो सकते हैं। जो ट्रेंड बता रहा है वो हम आपसे साझा कर रहे हैं। हरियाणा के चार विधानसभाओं का चुनाव का जो ट्रेंड रहा है वो एक बार छोटे से फॉर्म में आप समझिए। 2005 में इकहत्तर दशमलव पाँच फीसदी वोटिंग हुई, तब राज्य में सत्ता परिवर्तन हुआ। आईएनएलडी की जगह कांग्रेस ने पूर्ण बहुमत से सरकार बनाई। 2009 में 2005 के मुकाबले शून्य दशमलव चार प्रतिशत बढ़ोतरी के साथ बहत्तर दशमलव तीन फीसदी वोटिंग हुई। तब कांग्रेस ने 40 सीटों पर सिमट गई और सात निर्दलियों के साथ मिलकर सत्ता में आई, यानी कि सरकार बनाई। अब हम बात करेंगे 2014 की, जहां पर छिहत्तर दशमलव छह फीसदी वोटिंग हुई। तब राज्य में फिर से सत्ता परिवर्तन हुआ, कांग्रेस की जगह BJP ने पूर्ण बहुमत से सरकार बनाई। 2019 में ग्यारह दशमलव शून्य तीन फीसदी की गिरावट आई वोटिंग प्रतिशत में और BJP को बहुमत से छह सीटें कम मिली। जजपा के साथ मिलकर फिर भी BJP ने सरकार बना ली है। और इस बार का जो वोटिंग प्रतिशत है वो 2019 के मुकाबले फिर से कम है और ट्रेंड के अनुसार ऐसा माना जा रहा है, क्योंकि जब भी वोटिंग प्रतिशत कम होता है तो जो मौजूदा सरकार होती है कहीं ना कहीं उसी की सरकार बनती है ट्रेंड के अनुसार। और ये माना जा रहा है कि इस बार भी अगर ट्रेंड पर जाएं तो BJP कहीं ना कहीं मेलजोल करके सत्ता में फिर से आ सकती है। बहुत ही दिलचस्प होने वाला है कल का जो मतगणना होगी, क्योंकि हरियाणा की राजनीति साफ तौर पर समझी जा रही थी कि कांग्रेस जीत कर आएगी। जो रुझान है एग्जिट पोल के उसमें साफ तौर पर कांग्रेस सत्ता बनाती हुई नजर आ रही है। चार नाम हमने आपको बता दिए जिन्होंने पूजा पाठ भी शुरू कर दी है, सत्ता की कुर्सी पर काबिज होने के लिए उन्होंने दौड़ भी शुरू कर दी है दिल्ली तक की। लेकिन जो ट्रेंड बोल रहा है पिछले चौबीस पिछले बीस सालों का, 2000 से लेकर 2019 तक का, उसमें कहीं ना कहीं BJP सत्ता में आती हुई नजर आ रही है। अब देखना यही है कि आखिरकार वोटिंग प्रतिशत कम होना कारण क्या हो सकते हैं। क्या ट्रेंड के अकॉर्डिंग अगर जाता है ये पूरा वोट, ये पूरा विधानसभा चुनाव, तो BJP एक बार फिर से सत्ता में आ सकती है। लेकिन जाटों का विरोध, जो दलित समाज है उनका विरोध, लगातार नाराजगी, 10 साल की एंटी इनकम्बेंसी, सरकार के प्रति जितना किसानों का आंदोलन रहा है, इन सबको देखते हुए कांग्रेस भी उत्साहित है। कल के दिन को लेकर देखना यही होगा कि क्या होता है। और बाकी लगातार आप अपडेट के लिए News18 के साथ बने रहिए। आप इसको लेकर क्या सोचते हैं, आपके अंदर क्या विचार है, जरूर आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, साझा करिए अपने विचार। और बाकी खबरों के लिए आप बने रहिए नेटवर्क 18 के साथ। नमस्कार।